ग्रीक और रोमन कल्चर में एक स्टोरी सुनाई जाती है एक ऐसे लड़के के बारे में जो काफी सेल्फ ऑब्सेस्ड था। इस लड़के का नाम था नार्सिसस। ये लड़का दुनिया भर में घूमता है ताकि उसे सच्चा प्यार मिल सके, लेकिन वो अपनी हर पोटेंशियल पार्टनर को रिजेक्ट कर देता है। पर जब एक दिन वो अपनी रिफ्लेक्शन को पानी में देखता है तब उसे अपने आप से प्यार हो जाता है और अपने आप को तालाब में देखते देखते ही वो मर जाता है और उसकी जगह पर एक फूल उग जाता है जिसका नाम पड़ जाता है नार्सिसस। इस मिथोलॉजिकल स्टोरी की मदद से हम ये समझ सकते हैं कि narcissism क्या होता है। जो इंसान एक नार्सिसिस्ट होता है वो अपने आप को दूसरों से ऊपर रखता है। अपने एक इंटरव्यू में clinical psychologist doctor Ramani Durvasula narcissism को एक सेल्फ एस्टीम के डिसऑर्डर की तरह कैटेगराइज करती हैं। यानी जो लोग नार्सिसिस्ट होते हैं वो असल में बहुत ही इनसिक्योर होते हैं, लेकिन वो अपने आप को प्रेजेंट इस तरह से करते हैं जैसे वो बहुत कॉन्फिडेंट लगे और दूसरे लोग उनके अंदर मौजूद खालीपन को ना देख पाए। ऑल्दो narcissism ज्यादातर एक बुरे चाइल्डहुड और प्रॉपर पेरेंटिंग की कमी से डेवलप होता है, लेकिन किसी भी केस में एक नार्सिसिस्ट दूसरों के लिए बहुत टॉक्सिक होता है और इस तरह के इंसान से दूर रहना ही बेटर ऑप्शन होता है। अगर हम कुछ बिहेवियरल पैटर्न्स और narcissism के साइंस की बात करें तो नार्सिसिस्ट में एम्पैथी की कमी होती है, यानी उनमें सहानुभूति नहीं होती। अगर आप उनके पास बैठकर रो भी रहे हो तो चांसेस हैं कि वो आपको चुप कराने के बजाय आपको और सुनाएंगे, भले ही गलती उनकी क्यों ना हो। वो अपने आप को दूसरों से बेहतर मानते हैं, जिसे ग्रैंडियोसिटी बोला जाता है। उन्हें लगता है कि वो सब अच्छी चीजें डिजर्व करते हैं, यानी एंटाइटलमेंट का ज्यादा होना। वो दूसरों से सिर्फ अपनी तारीफ सुनना चाहते हैं और वैलिडेशन पाना चाहते हैं। वो हाइपर सेंसिटिव होते हैं, यानी छोटी छोटी बातें भी उन्हें बहुत बुरी लग जाती हैं। उनका मूड बहुत अनप्रिडिक्टेबल होता है, वो कभी भी गुस्सा करने लग जाते हैं और कभी भी प्यार। उनका बिहेवियर बहुत ही कंट्रोलिंग होता है और वो हर चीज में टोका टाकी करते हैं और दूसरों को अपनी मर्जी से चलाना चाहते हैं। और वो कुछ इस तरह से झूठ बोलते हैं कि आप अपनी रियलिटी को ही क्वेश्चन करने लग जाते हो कि कहीं आप तो स्टूपिड नहीं हो। इसे बोलते हैं गैस लाइटिंग। लेकिन अगर आप किसी नार्सिसिस्ट से पहली बार मिलोगे तो चांसेस हैं कि आप उनसे इंप्रेस हो जाओगे और वो आपको काफी चार्मिंग लगेंगे। लेकिन जैसे जैसे आप उन्हें और जानना शुरू करोगे वैसे वैसे उनका ये शुरुआती नकाब उठने लगेगा और उनके एक्चुअल कैरेक्टरिस्टिक्स जैसे ग्रैंडियोसिटी, लैक ऑफ एम्पैथी और हाइपर सेंसिटिविटी आपको क्लियरली दिखना शुरू हो जाएंगे। उनके इन्हीं बिहेवियर्स की वजह से वो दूसरे लोगों से लंबे समय तक डीप कनेक्शन नहीं बना पाते और अलग अलग तरह से दूसरों को मैनिपुलेट करने की कोशिश करते रहते हैं। Now question ये आता है कि अगर आपकी लाइफ में भी कोई नार्सिसिस्ट है तो आप उनके साथ कैसे डील कर सकते हो। नंबर वन, लीव देम। अगर आपका फ्रेंड, बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड एक नार्सिसिस्ट है तो उस केस में सबसे सही ऑप्शन होगा उनसे दूर हो जाना, क्योंकि नार्सिसिस्ट अपने बिहेवियर को तब तक कंट्रोल में नहीं लाते जब तक उन्हें ये नहीं लगता कि उनका बिहेवियर उनकी लाइफ को खराब कर रहा है, और इस रियलाइजेशन से पहले वो जाने अनजाने में दूसरों की लाइफ को खराब करने में लगे रहते हैं। जिन केसेस में आपके पास ऐसे लोगों से दूर होने की लग्जरी है तो ये ऑप्शन बेस्ट है, लेकिन हर नार्सिसिस्ट को शायद आप अपनी लाइफ से ना निकाल पाओ, क्योंकि वो आपका कोई फैमिली मेंबर भी हो सकता है। और इसी से हम आते हैं पॉइंट नंबर टू पे, सेट बाउंड्रीज। अगर आपके फादर, मदर, सिबलिंग या कोई ऐसा इंसान जिनसे आपको रोज मिलना होता है और उनसे एकदम से दूर हो जाना कोई ऑप्शन नहीं है, तो ऐसे केस में आप अपने आसपास बाउंड्रीज बना सकते हो। अगर आप ऐसे लोगों से थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करोगे तो ये आपको मैनिपुलेट और गैसलाइट भी नहीं कर पाएंगे और आप अपनी मेंटल और इमोशनल हेल्थ का ध्यान भी रख पाओगे। इसलिए आप ऐसे लोगों को अपना टाइम देना कम करो, उनके साथ अपनी कन्वर्सेशंस को छोटा रखो और जितना हो सके इनकी बातों को एक कान से सुनो और दूसरे से निकालो। Number three, grey rock technique. Grey rock एक ऐसा टैक्टिक है जिसे आप किसी भी अब्यूजिव इंसान से डील करते हुए यूज कर सकते हो। आप इस टेक्निक को यूज कर सकते हो जब आप किसी नार्सिसिस्ट के साथ कन्वर्सेशन में होते हो। इसे यूज करने के लिए आपने उन्हें कुछ फीड नहीं करना और उन्हें अटेंशन नहीं देनी। इस अनरिस्पॉन्सिव प्रैक्टिस की वजह से ही इस टेक्निक का नाम है ग्रे रॉक, यानी नार्सिसिस्ट के साथ पत्थर की तरह बनकर रहना। क्योंकि नार्सिसिस्ट की टेंडेंसी होती है कि जब वो आपसे आर्ग्यू कर रहे होते हैं तब अगर आप उनसे लड़ने लग जाओ तो वो और हाइपर हो जाते हैं और ये लड़ाई उनके नार्सिसिस्टिक बिहेवियर को फ्यूल करके और बढ़ा देती है। वो प्रेजेंट आर्ग्यूमेंट को भुलाकर पास्ट की बातों को वापस ले आते हैं और सारा ब्लेम आप पर डाल देते हैं। इसलिए उनकी बातों में ज्यादा कंट्रीब्यूट मत करो, ऐसे बात करो जैसे आप एकदम अनइंटरेस्टेड हो। और ज्यादातर केसेस में जब आप इस तरह से एक्ट करोगे तब एक नार्सिसिस्ट अपने आप आपसे बात करने में इंटरेस्ट खो देगा और किसी दूसरी जगह से वैलिडेशन लेने निकल जाएगा।